Hello beautiful people, welcome and welcome back to my channel. यहाँ पे हम देखेंगे आपके पार्टनर आपके बारे में क्या सोचते हैं और उनका nextactionreconciliation क्या होगा आपकी तरफ। जनरल रीडिंग है सभी zodiac sign के लिए और सभी एज ग्रुप के लिए रीडिंग होने वाली है। जब तक हम रीडिंग स्टार्ट करेंगे आपको इस पर्सन पे फोकस करना है। रीडिंग के साथ खुद को कनेक्ट कीजिए। रीयूनियन चाहते हैं इस रिलेशनशिप में तो सबसे पहले आपको नेगेटिव सोचना बंद करना होगा। ये तो एक कॉमन सी बात हो गई, मैं आपको रोज़ ही समझाती हूँ, ठीक है। देखते हैं ये पर्सन आपके बारे में क्या सोचते हैं और इनका nextactionreconciliation आपकी तरफ क्या होगा। ओके, आप ऐसे कोई भी अपने पार्टनर को अगर चेस कर रहा है, ऐसा मत कीजिए। चेस करने का मतलब हर जगह ढूंढना, बार बार सर्च करना उस पर्सन को, ये सब नहीं करना है आपको, ठीक है। ओके, बॉटम की एनर्जी काफ़ी ज़्यादा प्यारी है, फोर ऑफ वैंड्स की एनर्जी आई है। ओके, एक चीज़ पे ध्यान रखिएगा कि क्या आपको कभी ऐसा लगता है कि किसी ने कुछ नेगेटिव एनर्जीज यूज़ की है? देखो, अगर लगता है तो ऑब्वियस है कहीं ना कहीं वो एनर्जीज होती है, लेकिन इन चीज़ों पे ज़्यादा ध्यान मत दीजिएगा। अम, ओके, यहाँ पर एक ब्लॉकेज तो है आपके रिलेशनशिप में, आपके पार्टनर से आपकी शादी होने में, लेकिन इस पर्सन का जो nextactionreconciliation है ना आपकी तरफ काफ़ी ज़्यादा प्यारा होने वाला है। नेक्स्ट इस पर्सन का, क्योंकि ये आपकी भी यही एनर्जी है ना कि आप इस पर्सन से शादी करना ही चाहते हैं। अब देख लेते हैं ये पर्सन आपके बारे में क्या सोचते हैं और nextactionreconciliation क्या होगा इस पर्सन का। nextactionreconciliation आया तो म्यूचुअल के साथ बहुत ही प्यारा सा है, लेकिन फिर भी हम डिटेल में थोड़ा सा देख लेते हैं। देखिए, इस पर्सन को चेज़ करना बंद कीजिए। ओके, जब भी सोचेंगे इस पर्सन के बारे में आपको पॉजिटिव ही सोचना है, नेगेटिव कुछ भी क्रिएट नहीं करना है, ये तो मैं आपको हमेशा कहती हूँ। यहाँ पर ये पर्सन की एनर्जीज़ की अगर मैं बात करूँ कि इसका ये अभी क्या सोच रहे हैं आपके बारे में, आपके साथ बात करनी है इस पर्सन को, उस कमिटमेंट, उस बात, उस सिचुएशन के बारे में जिसकी वजह से आप दोनों के बीच में काफ़ी ज़्यादा आर्ग्यूमेंट हुआ था। ये पर्सन अकेले में बैठ के काफ़ी ज़्यादा सोच रहा है, फाइनेंशियल लॉस हुआ है इस पर्सन को कुछ तो, आपके पार्टनर को। और पहले ये पर्सन अपनी लाइफ को लेकर है ना सीरियस नहीं था, ख़ासतौर पे आपके साथ रिलेशनशिप को भी लेकर और अपनी खुद के लाइफ को लेकर भी ये सीरियस मोड पर बिल्कुल भी नहीं थे, मतलब बेफिक्र बेपरवाह, इनको लगता था सब कुछ तो नॉर्मल हो जाएगा। आ, ये पर्सन अब आपके बारे में सोच रहा है, अपने करियर के बारे में सोच रहा है, ठीक है, या सोच रही है, अपनी लाइफ को लेकर काफ़ी ज़्यादा सीरियस होते हुए दिखाई दे रहा है। ये पर्सन आपसे कांटेक्ट ज़रूर करेगा, क्योंकि जिस जिस सिचुएशन में, जिस मोड़ पर इस पर्सन ने आपके साथ बातचीत बंद की थी ना, उसको लेकर काफ़ी ज़्यादा परेशान है ये पर्सन। सबसे बड़ी बात होती है कि ये जो हमारे साथ गलत कर रहे हैं, क्या उस पर उनको एहसास है कि उन्होंने कुछ गलत किया है। तो ये ये जो आपका पार्टनर है, इसको काफ़ी ज़्यादा ये रिग्रेट फील कर रहा है। इसको ऐसा लग रहा है कि एक ही तो पर्सन था जो मुझे समझता था, ये समझती थी, और उसके साथ ही मैंने नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन बना लिया। काफ़ी ज़्यादा इस, तभी मैंने कहा आप इसको अगर चेस करेंगे, आप इसके बारे में इसको कॉल मैसेज करते रहेंगे, तो इसको आपकी जो वैल्यू समझ आ रही है ना वो नहीं समझ आएगी। इसको ऐसा लगेगा ये तो मेरे पास हमेशा है, ठीक है। साइकोलॉजी के अकॉर्डिंग में आप ऐसा कर सकते हैं। देखो, बार बार किसी के टच में जाना, किसी से बातचीत करना, उसको बार बार जताना, बताना कि आप उसके लिए twenty four twenty four hour available हैं, इसका मतलब है आप उसके सामने उसको लगेगा ये तो है मेरे पास। तो ये जो लोग कर रहे हैं हर जगह स्टॉक करना, ये चीज़ें ना करें, बंद कर दीजिए। ये पर्सन खुद आपके पास आएगा, अपनी हर एक उस गलती, इसको अपनी गलतियों का एहसास करने का आप टाइम दीजिए। तो ये पर्सन को टाइम दीजिए, ये पर्सन आपके साथ आएगा, ये पर्सन आपके बारे में सोच रहा है काफ़ी ज़्यादा, आपके पास आएगा, आपकी तरफ बढ़ेगा ये पर्सन और अपनी गलतियों को कभी नहीं दोहराएगा जो गलतियाँ इसने की। इसलिए मैंने कहा आप, आप थोड़ा टाइम दीजिए, आप बहुत ज़्यादा जल्दी में दिखाई दे रहे हैं। ये पर्सन अब आपके साथ, जबकि ये आपके बारे में सोच रहे हैं, आपके पास आने के बारे में सोच रहे हैं, अपनी गलतियों का एहसास कर रहे हैं, ये पर्सन धीरे धीरे आपके साथ इस रिलेशनशिप में विक्ट्री फील कर रहा है। इन सब नेगेटिविटी से निकल कर अभी आपके पास आएगा। जो कि अब तक सोच रहा था पर्सन अपनी गलतियों के बारे में भी इसको फील हो रहा है कि इसने बहुत बुरा किया है, ये अब आपके साथ एक विक्ट्री की तरफ लेके जाएगा, इस रिश्ते को पॉजिटिविटी की तरफ लेकर जाएगा, इस रिश्ते को प्योर बनाएगा। प्योर लाइक जो भी नेगेटिविटी थी, जो भी कुछ ऐसी चीज़ें थी जो इस एक रिश्ते में नहीं होनी चाहिए, जो एक सेल्फिशनेस को दिखाती हैं, वो सबसे परे हटकर ये पर्सन आपके पास आ रहा है, विक्ट्री लेकर आ रहा है। अब इसे फ़र्क नहीं पड़ेगा सोसाइटी और इसके आसपास के लोग कौन क्या बोलता है इस रिश्ते के बारे में, नहीं। ये पर्सन आपके पास आ रहा है, क्यों आ रहा है? बैलेंस लेकर आ रहा है विक्ट्री के साथ। कोई जगलिंग नहीं है यहाँ पर रिलेशनशिप को, करियर को, फैमिली को लेकर। ये पर्सन डिसाइड करके आ रहा है आपके पास, मतलब सब कुछ डिसाइडेड है इसका।
कि इसको आपके साथ रिलेशनशिप में क्या चाहिए, कैसे आगे बढ़ाना है, बैलेंस्ड है सब कुछ, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ भी ओवर थिंक आपको करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर सच कहूँ तो ये पर्सन जो भी सोच विचार कर रहा है ना, ये सेल्फिश तो नहीं है अब, इसके सेल्फिशनेस में अब आप भी आ गए हैं कि ये आपको लेकर सेल्फिश हो गया है। कहीं ना कहीं ये पर्सन का दिल दिमाग आपकी तरफ ही है। मैंने आपको क्यों चेज़ करने से मना किया, क्योंकि जब आप इसको चेज़ करना बंद करेंगे, जब आप इसके बारे में मालूमात करना बंद करेंगे, ये पर्सन आपकी तरफ बढ़ेगा। इसके विषय कहीं ना कहीं से ये आपके ऊपर ध्यान लगा के बैठा हुआ है या बैठी हुई है, ठीक है। गॉड, काफ़ी ज़्यादा ये पर्सन आपकी तरफ मतलब अट्रैक्ट हो रहा है, कहीं ना कहीं से आपके बारे में जानकारी ले रहा है पूरे तरीके से। और अगर यहाँ पे ये कहूँ तो ऐसा हो क्यों रहा है, एक बहुत अच्छी सी चीज़ आई है, मेरी नज़र अभी पड़ी है इन कार्ड्स के ऊपर। Nine of, nine of swords के साथ फाइव ऑफ वैंड्स आया। देखो यहाँ पे इस पर्सन को है ना, कुछ ऐसे लोग हैं जो इसके आसपास के ही हैं। मैं हमेशा आपको कुछ ना कुछ गाइडेंस देती हूँ इस, अ, मतलब आपके रिलेशनशिप से रिलेटेड। यहाँ पर बहुत सारे लोगों से इसका रिसेंटली आर्ग्यूमेंट हुआ है आपके पार्टनर, हो सकता है फैमिली में हुआ है, हो सकता है कॉलीग्स में, फ्रेंड्स में। तो ये कहीं ना कहीं अपने आप को अकेला फील कर रहा है। जब ये इतना अकेला फील कर रहा है ना, तो इसको, इसके जब अपनों ने इसको दुख दिया ना, इसको कौन, जब ये सबके बारे में सोच रहा है कि सब लोगों ने इसके साथ ऐसा क्यों किया, ठीक है, तो इसको कहीं ना कहीं अब आप याद आ रहे हो कि इस पर्सन ने आपके साथ गलत किया, आपको बहुत ज़्यादा दुख दिया, तब ये यूनिवर्स ये सब कुछ करके इस पर्सन को अब आपके पास लाएगा, इस गलतियों का एहसास होगा इस पर्सन को। अब ये एक प्यार ऑफर करेगा। पेज ऑफ कप्स बहुत ही प्यारी सी और इनोसेंट एनर्जी है। ये पर्सन गलतियों को एक्सेप्ट करेगा और मैंने कहा ये लॉयल्टी के साथ में एक पूरा ट्रस्ट बिल्ड करेगा अब आपके साथ में पर्सन, ठीक है। ट्रस्ट किस तरीके का होगा इसके और आपके बीच में कि आपको शक की गुंजाइश नहीं होगी, एक दूसरे के ऊपर आप आंख बंद करके ट्रस्ट कर पाओगे, क्योंकि इस पर्सन के पास अब कोई नेगेटिव नहीं होगा। ऐसा, ऐसा इसकी पर्सन में, इस पर्सन के पास नेगेटिव कोई ऐसा पर्सन नहीं होगा जो आपके लिए इसको, इसको अगेंस्ट कर सके, आपके लिए कुछ नेगेटिव बोल सके, क्योंकि वो जो अगेंस्ट आपके बोलने वाले थे, जो आप दोनों के बीच में नेगेटिविटी मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट करवाने वाले थे, उन सबसे तो ये पर्सन दूर हो गया। सच कहूँ तो इसकी आंखें खुली हैं, ठीक है। ये पर्सन आपको लेके काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव है, ठीक है। डिसाइड कर चुका है, इसका यही नेक्स्ट, नेक्स्ट सेक्शन है आपके लिए कि डिसाइड कर चुका है कि अब इसको थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग होना पड़ेगा, करेज लेकर आनी पड़ेगी, हिम्मत लेकर आनी पड़ेगी इस रिलेशनशिप को कंप्लीट करने के लिए, इस रिलेशनशिप में आपके साथ वापस आने के लिए। ये जो गलतियाँ इसने पिछली की हैं उसको नहीं दोहराएगा। अब ये पहले ऐसा करता था कि जिसने कि कुछ नेगेटिव बोल दिया तो भले से आपसे दूरी बना ली इसने, लेकिन उन लोगों से दूरी नहीं बनाई। तो अब यूनिवर्स ने क्या किया, उन लोगों को दूर किया, आपके पार्टनर से कि इस पर्सन को आपके बारे में समझ आए, आप कौन हैं, क्या है, इसकी ज़िंदगी में आप क्या वैल्यू रखते हैं, वो सब कुछ उसको समझ आ रहा है। ठीक है, इस सभी के साथ ये नई शुरुआत करने के बारे में पूरे तरीके से तैयार है, आपके साथ पूरे तरीके से नई शुरुआत करेगा। जो भी सिचुएशन थी, जो भी नेगेटिविटी थी, जो जहाँ पर भी ये पर्सन अपना टाइम दे रहे थे या दे रही थी, उन सबको पीछे छोड़कर ये पर्सन आपके साथ आएंगे। ये पर्सन आपको टाइम दे ना दे, ये पर्सन आपसे आपका टाइम मांगेगा या मांगेंगी। ये चाहेंगे अब आप इनकी तरफ आओ, आप इनको प्यार दो, केयर दो। ये पर्सन लॉयल रहेगा अब आपके साथ, ये पर्सन आपके साथ टाइम स्पेंड करने के बारे में सोचेगा, खुद पूरे तरीके से तैयार है आपके साथ टाइम स्पेंड करने के लिए। अगर आप इसको टाइम नहीं दोगे ना तो ये आपसे झगड़ पड़ेगा, क्योंकि इसका nextaction यही है। नई शुरुआत इस तरीके से करेगा कि आपको एक कमिटेड रिलेशनशिप में लेकर आएगा। अब आप इसके साथ कहोगे ना आपको टाइम चाहिए, ये आपको टाइम नहीं देगा। सॉरी भी करता हुआ दिख रहा है, इस रिलेशनशिप में वर्क करेगा पूरे तरीके से। ये पर्सन हिम्मत कोशिश करेगा कि सभी नेगेटिव लोगों को पीछे छोड़कर आपके साथ एक अच्छा रिश्ता शुरू करे। ठीक है, तो ये थी हमारी रीडिंग। आई होप आप सबको गाइडेंस मिली है और रीडिंग पसंद आई है। तो पॉजिटिव रहो, कुछ भी नेगेटिव है नहीं, लाइफ की हर नेगेटिविटी को रिलीज़ कर दो और पॉजिटिव रहना सीखो, सेल्फ लव में आ जाओ। Thank you for watching, bye bye.